Economics वर्चुअल क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज हम भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, कक्षा 11 में अर्थशास्त्र विषय में हम सबसे पहले स्वतंत्रता की पूर्व संध्या पर भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। यह हमारा प्रथम पाठ है। इस अध्याय में हम सबसे पहले स्वतंत्रता प्राप्ति के समय वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की अर्थव्यवस्था की दिशा के बारे में जानेंगे और कौन-कौन से ऐसे कारण थे जो भारत का आर्थिक विकास ना होने के लिए उत्तरदायी था, अल्प विकास क्यों था भारत का, उसके बारे में हम यहाँ कारकों को जानेंगे। तो सबसे पहले हम परिचय लेते हैं भारत का आर्थिक विकास। तो इस पुस्तक में भारत के आर्थिक विकास के बारे में बताया गया है कि अंग्रेजों से पहले भारत का आर्थिक विकास कैसा था और बाद में भारत का आर्थिक विकास आज़ादी प्राप्त करने के बाद कैसा हुआ। तो एक ये इतिहास है भारत का आर्थिक विकास का। तो आर्थिक विकास, आर्थिक जो शब्द होता है उसका संबंध धन से भी हो सकता है और विकास से भी हो सकता है। तो आर्थिक विकास कोई एक छोटा शब्द नहीं है, इसका एक व्यापक अर्थ है कि देश में कृषि, उद्योग, बिजली, सड़क, परिवहन आदि और मनुष्य का शैक्षिक विकास, ये सारा का सारा आर्थिक विकास में आता है कि लोगों का रहन का सहन का स्तर कैसा है, ठीक है, लोगों का आय का स्तर कैसा है, प्रति व्यक्ति आय लोगों की कैसी है, ये सब आर्थिक विकास के एक रूप है, उसी में ये सब चीजें आती हैं। तो आज हम इस पुस्तक में भारत का आर्थिक विकास के बारे में पढ़ेंगे। तो भारत में आज आप देख रहे हैं यहाँ पे कि भारत में आज तुम्हें बहुत अच्छी अच्छी सड़कें, रोड, बिजली, पानी, अच्छे अच्छे घर दिखाई दे रहे हैं, सिनेमा हॉल दिख रहे हैं, लेकिन आज से 200 वर्ष से पहले कुछ नहीं था। जब अंग्रेजों का भारत में शासन था तो अंग्रेजों ने भारत में केवल लूट मार करी। 1915 अगस्त 1947 और 200 वर्ष तक ब्रिटिश ने भारत में शासन किया। मतलब 15 अगस्त उन्नीस से 200 वर्ष पीछे चले जाइए, ठीक है। तो उसे औपनिवेशिक शासनकाल कहा जाता है। इसका मतलब है कि देश हमारा और शासन किसका? इंग्लैंड का। तो अंग्रेजों ने भारत में आकर भारत की अर्थव्यवस्था को एक पोषक अर्थव्यवस्था तक सीमित रखा, अर्थात ऐसी अर्थव्यवस्था जिसका विकास ना हो और उसका शोषण होता रहे। तो यही अंग्रेजों का मूल आइडिया था उनका, भारत का विकास ना करना। तो औपनिवेशिक शासनकाल के अंतर्गत निम्न स्तरीय आर्थिक विकास, तो भारत का जो आर्थिक विकास हुआ बहुत ही कम हुआ, क्योंकि अंग्रेज नहीं चाहते थे कि इस हमारे देश का विकास हो सके, क्योंकि उनका उद्देश्य था भारत का शोषण करना। तो उन्होंने भारत को केवल कृषि तक ही प्रधान तक छोड़ दिया, या उद्योग धंधे आदि विनिर्माण आदि की गतिविधियां बहुत ही कम रखी, जैसे सूती, रेशमी वस्त्र, धातु, बहुमूल्य मणि, रत्न आदि। भारत अंग्रेजों के आने से पहले पूरे संसार में प्रसिद्ध था, उत्कृष्ट केंद्र बोला जाता था भारत को, और भारत की बनी हुई चीजें पूरे विश्व में प्रसिद्ध थी। जैसे बंगाल का सूती वस्त्र, ये पूरे वर्ल्ड में फेमस था। मलमल एक ऐसे प्रकार का कपड़ा होता था जो बहुत ही रेशमी होता था और बहुत महीन होता था, जिसकी मांग पूरे वर्ल्ड में थी, और अंग्रेज लोग इन्हीं कपड़ों को और भारत के मसाले खरीदने के लिए हमारे देश आते थे, और इसके बदले वे भारत को सोना देना होता था। तो इसलिए उन्होंने सोचा कि भारत में बहुत अधिक सोना है, इसलिए वो भारत में सोना प्राप्त करने के चक्कर में, भारत का व्यापार को कब्जे में करने के चक्कर में भारत आए। तो कलात्मक वस्तुओं की मांग बहुत ज्यादा थी, भारत में बहुत अच्छी अच्छी वस्तुएं बनती थी अंग्रेजों के आने से पूर्व। लेकिन जब अंग्रेज भारत आ गए तो उनका मूल्य उद्देश्य था अपने हितों को संरक्षण देना, मतलब अपने व्यापार को संरक्षण देना, ना कि भारत को। तो उन्होंने क्या करा, भारत को एक कच्चे माल की फैक्ट्री में कन्वर्ट कर दिया। अर्थात भारत से कच्चा माल इंग्लैंड जाता था और वहां से तैयार माल बनके फिर भारत आता था बिकने में। तो भारत केवल एक आयातकार देश बन गया, मतलब वस्तु खरीदने वाला बन गया। जबकि अंग्रेजों के आने से पहले भारत एक निर्यातक देश था, पूरे वर्ल्ड में भारत की वस्तुएं बिकती थी और जिसके कारण भारत बहुत अधिक मात्रा में सोना प्राप्त करता था, इसलिए भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। तो अंग्रेजों के भारत में आने के बाद जब राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय का आकलन किया गया तो पता चला कि भारत की आर्थिक स्थिति अंग्रेजों के आने के बाद बहुत खराब हो गई। अब राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय क्या होती है? राष्ट्रीय आय का मतलब होता है एक वर्ष में उत्पादित वस्तु सेवाओं का अंतिम मूल्य, और प्रति व्यक्ति आय होती है जनसंख्या को राष्ट्रीय आय से भाग दे दो तो हमें प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होगी, मतलब एक व्यक्ति की आय हमारे देश में कितनी है। तो दादा भाई नौरोजी, विलियम्स, डिग्बी, फिंडले सिराज, राव, देसाई आदि ने सबसे पहले भारत में राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय की गणना करी ताकि अनुमान लगाया जा सके कि भारत की राष्ट्रीय आय अंग्रेजों के आने के बाद कितनी है। तो मोटे तौर पे जब उन्होंने अनुमान लगाया तो उन्हें पता चला कि भारत की जो वार्षिक आय की वृद्धि है वो केवल मात्र आधा प्रतिशत है, आधा प्रतिशत रह गई है, मतलब पहले से काफी कम हो गई है। अब क्यों कम हो गई, इसके कई कारण थे। पहले हम कृषि क्षेत्र को लेते हैं। कृषि क्षेत्र अंग्रेजों ने भारत में यहाँ के कुटीर उद्योगों को नष्ट किया, जिसके फलस्वरूप भारत की जनसंख्या 85% कृषि पर निर्भर रहने लगी। तो अंग्रेजों ने यहाँ पे कृषि का कोई विकास नहीं किया। और चित्र में तो आप देख रहे हो कि ब्रिटिश औपनिवेशिक शासनकाल के अंतर्गत भारत में कृषि की गतिहीनता, अर्थात भारत की स्थिति बहुत खराब हो गई। अकाल पड़ते थे, सिंचाई के कोई साधन नहीं थे। अंग्रेजों ने केवल लगान वसूलने के सिवा भारत में कृषि कार्य में कोई विकास के प्रति कोई रुचि नहीं दिखाई। उनका उद्देश्य था केवल कृषि के माध्यम से लगान प्राप्त करना, ठीक है। तो जिससे कृषि उत्पादकता में निरंतर कमी आते चले गई, मतलब उत्पादन पहले से भी कम होता चले गया। भू व्यवस्था प्रणाली, इसका मतलब होता है भूमि सुधार, ठीक है। तो अंग्रेजों ने हमारे देश में नई प्रथा जमींदारी व्यवस्था लागू करी। जमींदारी व्यवस्था क्या होती है? जिसमें लगान वसूलने का कार्य कुछ ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जो जमीन पर कब्जा, जिनका मालिकाना हक होता है, और वो क्या करते हैं, वहां से लगान वसूलते हैं और उसको अंग्रेजों को देते थे। और जो किसान लगान समय पे नहीं दे पाते थे तो जमींदार उनकी जमीन को हड़प लेते थे या उन पे कई प्रकार के अत्याचार करते थे, जिसके कारण किसानों के पास कुछ नहीं बचता था। तो जमींदार और ब्रिटिश सरकार दोनों ने कृषि क्षेत्र की दशा सुधारने के लिए कुछ नहीं किया। जमींदारों की रुचि तो किसानों की आर्थिक दुर्दशा के प्रति थी, उसका उन्होंने अनदेखा किया। उनका उद्देश्य केवल लगान संग्रह करने तक ही सीमित था कि किस तरह हम अधिक से अधिक किसानों से लगान वसूल करें, ठीक है। और सरकार ने भी एक निश्चित धनराशि जमींदारों को बोल रखी थी, जब अकाल आए चाहे तूफान आए, एक निश्चित धनराशि उनको हमेशा चाहिए। सिंचाई आदि की कोई सुविधाएँ अंग्रेजों ने प्रदान नहीं करी। उर्वरकों का प्रयोग ना के बराबर होता था। कृषि के व्यवसायीकरण के कारण नकदी फसलों का उत्पादन बढ़ा। कृषि के व्यवसायीकरण का क्या मतलब हुआ? कृषि का व्यापार करना। तो अंग्रेज लोग कृषि का व्यापार करते थे। नकदी फसलें, नकदी फसलें वो होती हैं जिनको हम खा नहीं सकते, जैसे गन्ना हो गया, कपास, पटसन, रबड़, नील, इनका उपयोग वो कृषि व्यवसायीकरण के लिए करते थे ताकि इनसे बनी वस्तुओं को विदेशों में बेचा जाए और अधिक मात्रा में धन कमाया जा सके। और इसका लाभ भारतीय किसानों को नहीं मिला, क्योंकि खाद्यान्न की खेती के स्थान पर उनको नकदी फसल उगाना पड़ता था और इन फसलों को अंग्रेजों को बेचना पड़ता था और इस ये एक प्रकार का कच्चे माल के रूप में इनका प्रयोग होता था। इंग्लैंड में लगे हुए कारखानों में जो नकदी फसलें होती थी जैसे कपास, उससे कपड़ा बनाया जाता था। तो भारत को एक प्रकार का कच्चा माल का निर्यातक देश बना दिया गया था और आयातक वस्तु, जो निर्मित वस्तु होती थी उसका आयातक देश बना दिया गया था, जिससे भारत को बहुत अधिक नुकसान पहुंचा। और सिंचाई की सुविधाएं यहाँ पे नहीं थी। और बाद में भारत का विभाजन होने के बाद एक बहुत बड़ा भारत का उपजाऊ हिस्सा पाकिस्तान चले गया था, जिससे भारत को और अधिक नुकसान हुआ, प्रतिकूल प्रभाव पड़ा भारत पर। पटसन उद्योग, पटसन का सारा क्षेत्र पूर्व पाकिस्तान, बांग्लादेश में चला गया था।
ठीक है, पटसन क्या होता है? पटसन से हम रस्सी बनाते हैं और रस्सी से बोरे बनते हैं। तो आजकल तो पटसन का उपयोग कम होता है, आजकल आर्टिफिशियल रे, रेसों से आप देखते हैं कि धागे बनाए जाते हैं आर्टिफिशियल तरीके से, लेकिन पहले पटसन का उपयोग किया जाता था। तो भारत के विभाजन से भी बहुत असर पड़ा कृषि में, कुछ हिस्सा पाकिस्तान चले गया, कुछ बांग्लादेश चले गया। इसके बाद है औद्योगिक क्षेत्र। औद्योगिक क्षेत्र में भी भारत का पतन हुआ। भारत की जो शिल्प कलाएं थी वो विश्व प्रसिद्ध थी, लेकिन अंग्रेजों के आने के बाद अंग्रेजों ने उनका शोषण किया और भारत को एक ऐसा राष्ट्र बना दिया जहां औद्योगिकरण था ही नहीं। और उनका उद्देश्य था कि इंग्लैंड के उद्योग चलते रहें और भारत से कच्चा माल इंग्लैंड को मिलता रहे। ठीक है, तो उन्होंने उन्हें एक विशाल बाजार की आवश्यकता थी अपनी वस्तु बेचने के लिए, तो उन्होंने भारत में इसका प्रयोग करा कि भारत से कच्चा माल अपने देश ले गए और वहां से बना हुआ माल भारत को अधिक दामों में बेचा, जिससे वो दोहरा लाभ कमाते थे, जिसके कारण भारतीय शिल्पकारों का पतन हुआ। जब मशीनों से बनी वस्तुएं भारत आने लगी, मशीनों से बना हुआ कपड़ा भारत आने लगा, तो लोग हाथ का बुना हुआ कपड़ा नहीं खरीदते थे, जिससे भारत में बेरोजगारी फैली और जो भारत के शिल्पकार थे वो तबाह हो गए। तो वो लोगों ने क्या करा, उन्होंने शिल्पकारी को छोड़कर क्या अपना लिया, कृषि कार्य अपना लिया, जिससे उनको बहुत अधिक नुकसान हुआ। तो इंग्लैंड लोग क्या करते थे, अंग्रेज भारत से निर्मित सस्ते निर्मित उत्पाद खरीदते थे और उनको विदेशों में महंगे दामों पर बेचते थे, जिसके कारण भारत में उद्योगों की स्थापना नहीं हो पाई और उनको अंग्रेजों ने जानबूझ के भारत में होने नहीं दिया। लेकिन आधुनिक उद्योगों की स्थापना भारत में कुछ लोगों ने करी, लेकिन उसकी रफ्तार बहुत धीमी थी और अधिकांश उद्योग जो भारत में स्थापित हुए वो भारतीय लोगों ने स्थापित किए और वो अधिकांश महाराष्ट्र और गुजरात में वो स्थापित हुए। ठीक है, पटसन उद्योग बंगाल साइड में हुआ, जिनमें कुछ विदेशियों ने अपना योगदान दिया और बंगाल तक ही सीमित रहा। टाटा समूह ने Tata iron steel company TISCO की स्थापना 1907 में करी और दूसरे विश्व के युद्ध के बाद चीनी सीमेंट, कागज़ आदि के कुछ कारखाने भारत में स्थापित हुए, लेकिन उनकी रफ्तार बहुत कम थी। तो पूंजीगत उद्योग पूंजीगत उद्योग वो उद्योग होते हैं जिसमें बहुत अधिक मात्रा में धन लगाना पड़ता है, मशीनें लगाने पड़ते हैं, तब जाके उत्पादन कार्य होता है। तो इसका पूंजीगत उद्योगों की स्थापना भारत में अधिक नहीं हो पाई, क्योंकि इसके लिए बहुत अधिक मात्रा में मशीनें और कल कल पुर्जों की आवश्यकता थी। तो अधिकतर भारत में जो उत्पादन कार्य किया गया वो भारत के ही लोगों के द्वारा, भारत के नागरिकों के द्वारा किया गया। ब्रिटिश सरकार की तरफ़ से कोई पहल नहीं की गई। ब्रिटिश सरकार ने केवल भारत में रेलों, विद्युत संचार और बंदरगाह तक ही अब कुछ क्षेत्रों में उत्पादन कार्य करा, वो भी इनका इसमें स्वार्थ था। रेलों के माध्यम से वो भारत की बनी वस्तुओं को एक जगह से दूसरे स्थान पहुंचाते थे और बंदरगाहों से वस्तुओं को दूसरे देश भेजते थे। विदेशी व्यापार, प्राचीन काल से भारत में विदेशी व्यापार में अग्रणी देश रहा था। भारत पूरे वर्ल्ड में भारत की बनी हुई चीज़ें प्रसिद्ध थी, जैसे रेशम, कपास, ऊनी, चीनी, नील, पटसन आदि के लिए बहुत फ़ेमस था। और बाद में भारत को अंग्रेज़ों ने शोषण किया और भारत बाद में आयातक देश बन गया। और भारत का व्यापार इंग्लैंड के साथ होने लगा अधिकतर। स्वेज नहर के बनने के कारण भारत का और तेज़ी से शोषण हुआ। उसका कारण क्या था? ये चित्र देख रहे हैं आप, इसमें पहले ये इंग्लैंड था। अंग्रेज़ लोग यहाँ भारत में पूरा अफ्रीका के चक्कर काटते थे और उनको बहुत अधिक समय लगता था, दो तीन महीने लग जाते थे। लेकिन जब ये स्वेज नहर का निर्माण यहाँ पर हुआ तो इससे क्या हुआ कि यहाँ से भारत में व्यापार करना और आसान हो गया। जो तीन महीने लग का समय लगता था वो अब एक महीने में ही पूरा होने लगा। इससे भारत का और तेज़ी से शोषण होने लगा स्वेज नहर के निर्माण के कारण। जनसंख्या 1881 में सबसे पहले भारत में जनगणना आरंभ की गई और उसके बाद हर 10 वर्ष के बाद जनगणना आरंभ अंग्रेज़ों ने करी और पर आ, उसके बाद 1921 में दोबारा जनगणना करी गई तो भारत की जनसंख्या काफ़ी वृद्धि दर काफ़ी थी। और साक्षरता दर, जो पढ़े लिखों की दर केवल 16 प्रतिशत थी भारत में, मतलब बहुत कम लोग पढ़े लिखे थे। और महिलाओं की साक्षर दर निर्गण्य थी, मतलब कोई भी महिला उस जमाने में पढ़ती नहीं थी, बहुत कम पढ़ती थी। और मृत्यु दर बहुत ज़्यादा थी, शिशु मृत्यु दर बहुत ज़्यादा थी, 63 थी प्रति हजार व्यक्ति के उसमें। और जीवन प्रत्याशा जो आज 63 उस समय 32 वर्ष होती थी, अर्थात अधिकतर लोग 32 या 35 वर्ष की उम्र में ही मर जाया करते थे, क्योंकि उस समय चिकित्सा आदि का हमारे देश में अभाव था। ये आप देख रहे हैं भारत में उस समय रहन सहन का स्तर कितना निम्न था। व्यावसायिक संरचना, तो औद्योगिक क्षेत्र में श्रमिकों का अनुपात का हमें ज़्यादा आंकड़े पता नहीं है, लेकिन कृषि क्षेत्र में हमारे देश में 70 से 75 जनसंख्या लगी हुई थी और केवल 10 प्रतिशत जनसंख्या केवल निर्माण कार्य में या सेवा क्षेत्रों में लगी हुई थी। निर्माण कार्य, विनिर्माण कार्य मतलब उद्योग धंधे, और सेवा क्षेत्र मतलब जैसे डॉक्टर, वकील या बैंक आदि कार्यों में। उस समय मद्रास प्रेसिडेंसी, जिसको आज हम तमिलनाडु बोलते हैं, वहाँ पर कृषि क्षेत्र में थोड़ा निर्भरता कम थी, वहाँ उद्योग धंधे थे थोड़ा। और पंजाब, राजस्थान, उड़ीसा के क्षेत्र में कृषि में ज़्यादा लोग लगे हुए थे, पंजाब, राजस्थान और उड़ीसा के क्षेत्रों में। तो व्यावसायिक संरचना में 1850 में भारत में रेलों का विकास आरंभ माना जाता है। तब भारत का विकास 1850 के बाद थोड़ा आरंभ हुआ, जब रेलों का तेजी से अंग्रेजों ने भारत में विकास किया और इससे भारत में जनता की पहुंच एक जगह से दूसरी जगह आसानी से होने लगी, लोग लंबी यात्राएं करने लगी, एक दूसरे को जानने लगे और कृषि का व्यवसायीकरण बढ़ा, अर्थात कृषि फसलों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में आसानी हुई। ये पहला जो चित्र आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये भारत, मुंबई और थाने को जोड़ने वाला पहला रेल पुल का ये निर्माण किया गया था। इसके बाद निष्कर्ष हम यही बोलेंगे, और टाटा समूह ने 1932 में भारत में सबसे पहले एरोप्लेन उड़ाने की पहल करी थी। तो निष्कर्ष के रूप में हम यही कहेंगे 200 वर्ष का जो विदेशी शासन था वो भारत के लिए बहुत ही खराब था, जिससे भारत की उत्पादकता बहुत कम हो गई थी और सार्वजनिक निवेश में वृद्धि अंग्रेजों ने नहीं करी। ब्रिटिश विदेशी व्यापार केवल इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति को पोषित कर रहा था, अर्थात इंग्लैंड में जो औद्योगिक क्रांति थी भारत का कच्चा माल उसको बढ़ा रहा था, उसको पोषित कर रहा था। और जितनी भी रेल का नेटवर्क भारत में स्थापित किया उसका मुख्य उद्देश्य था भारत का विकास करना नहीं था, बल्कि उसका उद्देश्य था अंग्रेजों का विकास, ताकि भारत से बनी हुई वस्तुओं को रेल के मार्ग से, बंदरगाह के मार्ग से तेजी से दूसरे देशों में ले जाया जा सके और भारत का तेजी से शोषण किया जा सके। और उस जमाने में गरीबी और बेरोजगारी बहुत अधिक थी, तो इससे हमें पता चलता अंग्रेजों का शासनकाल भारत के लिए बहुत ही खराब रहा।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।